जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे आज आप makar rashi वालों के लिए एक बहुत ही शानदार और अद्भुत वीडियो लेकर के आया हुआ हूं। जी हां, देवगुरु बृहस्पति करने जा रहे हैं नक्षत्र परिवर्तन मित्रों, जिससे कि आपके sadhe sati के दुष्प्रभाव से भी आपको राहत मिलेगी, sadhe sati से आपको राहत मिलेगी, शनि देव के कुप्रभाव से आपको राहत मिलेगी। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मित्रों, क्योंकि इस वीडियो में एक तो शनि की sadhe sati का प्रभाव भी शामिल है और दूसरा ब्रह्मांड के सबसे विशाल ग्रह देवगुरु बृहस्पति का नक्षत्र परिवर्तन भी शामिल है मित्रों। ठीक है, तो ये वीडियो आप पूरी की पूरी देखिएगा ताकि आप आगे आने वाले समय में अपनी प्लानिंग अच्छी तरह से कर सकें। बस इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा मित्रों। वीडियो शुरू करने से पहले दो आवश्यक आवश्यक सूचना। पहली तो ये कि ये वीडियो आपकी चंद्र राशि पर आधारित है और दूसरी सूचना ये कि अगर आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो मित्रों चलिए आते हैं मुद्दे पर। मित्रों, देवगुरु बृहस्पति विशाल ग्रह हैं ब्रह्मांड में और इनका स्वभाव है कि ये जब अच्छा देते हैं तो भी बहुत विशाल रूप में और जब बुरा देते हैं तो भी बहुत विशाल रूप में। किसी भी चीज को बड़ा रूप दे देना बृहस्पति, किसी भी रूप को, किसी भी चीज को, समस्या को या अच्छे मतलब प्रॉफिट को बड़ा रूप दे देना, इसमें बृहस्पति का ही हाथ होता है मित्रों। तो बृहस्पति किसके प्रतीक हैं? ज्ञान के प्रतीक हैं, अध्यात्म के प्रतीक हैं, धन, भाग्य, विवाह, संतान, इन सब के प्रतीक हैं मित्रों। जिस व्यक्ति की कुंडली में गुरु अच्छे होते हैं ऐसा व्यक्ति ज्ञानी होता है और उसके ज्ञान से प्रभावित होकर के समाज उनके पद चिन्हों पर चलता है मित्रों। तो देवगुरु बृहस्पति का हमारे कुंडली में बहुत इंपॉर्टेंट स्थान है मित्रों। अब देखिए होने क्या जा रहा है मित्रों। 20 अगस्त 2024 को देवगुरु बृहस्पति मृगशिरा नक्षत्र में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां पर कि वे 26 अक्टूबर 2024 तक बने रहेंगे मित्रों। एक लंबे पीरियड के लिए नक्षत्र परिवर्तन होने जा रहा है और ये नक्षत्र परिवर्तन आपके लिए बहुत ज्यादा शानदार साबित होगा मित्रों, क्योंकि मृगशिरा नक्षत्र के स्वामी हैं मंगल और देवगुरु बृहस्पति और मंगल की बहुत घनिष्ठ मित्रता है मित्रों। और मंगल कौन है? ऊर्जा के कारक, आत्मविश्वास के कारक, और इनके साथ अगर गुरु के ज्ञान का मिलन हो जाए तो सोचिए क्या नहीं हो सकता मित्रों। तो ये जो नक्षत्र परिवर्तन है, मैं देख रहा हूं कि आपके लिए सोने पर सुहागा साबित होने वाला है। बस एक शर्त इतनी सी है कि आपके कुंडली में देवगुरु बृहस्पति की स्थिति अच्छी होनी चाहिए मित्रों, ठीक है। तभी मेरा बताया हुआ फलादेश आप पर मैच बैठेगा, अन्यथा आप यही कहेंगे कि गुरुजी आपका बताया हुआ हम पर लागू नहीं होता। तो इसलिए इसके लिए कुंडली चेक कराएं आप, ठीक है।
तो चलिए अब हम ये जानते हैं कि आपको इस नक्षत्र परिवर्तन से क्या-क्या लाभ मिलने जा रहा है मित्रों। तो मित्रों देखिए, आपके राशि से पंचम भाव में यह नक्षत्र परिवर्तन होने जा रहा है। पंचम भाव लक्ष्मी का भाव होता है, शिक्षा का भाव होता है। तो इसका सबसे बड़ा फायदा तो मिलेगा विद्यार्थियों को मित्रों, यानी कि इस 20 अगस्त से लेकर के 26 अक्टूबर के बीच में स्टूडेंट्स जिस भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम को देंगे, जो जो भी एग्जाम देंगे उस एग्जाम में उन्हें सफलता प्राप्त होगी, नेम और फेम मिलेगा, कोई अवार्ड भी मिल सकता है। और इस पीरियड में विद्यार्थियों का दिमाग पढ़ाई में काफ़ी अच्छा खासा फोकस भी हो सकता है, बशर्ते उनकी कुंडली में गुरु की स्थिति अच्छी हो। ठीक है, makar rashi वालों के लिए ये समय बहुत ज्यादा शानदार साबित होने वाला है मित्रों, इसमें कोई दो राय नहीं है। और बच्चों की नौकरी, मतलब बच्चों की तरफ से आपको खुशखबरी मिल सकती है, अपनी संतान की तरफ से आपको खुशखबरी मिल सकती है। वो ऐसे कि मान लीजिए संतान की नौकरी लग गई या संतान के लिए कोई बढ़िया रिश्ता आ गया विवाह होने का, तो इससे इस प्रकार से आपको संतान की तरफ से खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। आपको गोपनीय रूप से या किसी गुप्त स्थान से धन की प्राप्ति हो सकती है मित्रों। आकस्मिक धन की प्राप्ति का योग बन रहा है मित्रों, तो यहाँ पर आपकी आर्थिक तंगी समाप्त होगी मित्रों। आपका धंधा, काम धंधा, रोजगार काफी अच्छा खासा ग्रो करेगा, काफी अच्छी खासी उन्नति करेगा और आपकी धन में वृद्धि होगी और आपका बैंक बैलेंस बढ़ेगा मित्रों। और अगर आप जॉब करते हैं और मनचाही जगह पर ट्रांसफर लेना चाहते हैं लेकिन अभी तक नहीं मिल पा रहा था, तो यदि आपकी कुंडली में गुरु की स्थिति अच्छी है तो 20 अगस्त के बाद से मित्रों आपको अपनी मनचाही जगह पर ट्रांसफर जो है कि बिल्कुल ही मतलब आरा, आराम से मिल जाएगा। ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आपके जो रिश्तेदार थे जो कि sadhe sati में आपसे दूर हो गए थे, आपका साथ नहीं दिया था, अब वही रिश्तेदार आपसे मुंह में मुंह मिलाते हुए नजर आएंगे, आपकी तरफ बढ़ते हुए नजर आएंगे, आपकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाते हुए नजर आएंगे, ऐसा दिखाई दे रहा है मित्रों। दूसरी बात, लोगों का भी मतलब समाज में लोगों का भी रवैया व्यवहार आपके प्रति काफी सकारात्मक होगा, जिससे कि आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होने वाली है मित्रों। दूसरी बात, यहाँ पर आपको भाग्य का भी भरपूर साथ मिलेगा मित्रों। भाग्य का भरपूर साथ मिलने के कारण आपको आपके हर कार्य में सफलता मिलेगी और आप जिस काम में हाथ डालेंगे, मतलब कि sadhe sati के दुष्प्रभाव के कारण आपके काम में बरकत नहीं हो रही थी, उन्नति नहीं हो रही थी, बाधाएं आ रही थी, लेकिन देवगुरु बृहस्पति के इस गोचर के नक्षत्र परिवर्तन के कारण से आप जिस भी कार्य में हाथ डालेंगे उस कार्य में थोड़े से मेहनत से आपको ज़्यादा सफलता प्राप्त होगी मित्रों, ऐसा दिखाई दे रहा है। अच्छा, दूसरी बात, जो लोग रियल एस्टेट से संबंधित काम करते हैं ऐसे लोगों को बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट होने वाला है। ऐसे लोग बहुत ज़्यादा धन के धन का लाभ लेने वाले हैं। दूसरी बात, अगर आपको भूमि भवन का सुख नहीं मिल पा रहा था तो आप इस बीच कोई भूमि या भवन खरीद सकते हैं, या फिर आप कोई अपना अपनी प्रॉपर्टी थी आपकी, उसको आप बेचना चाह रहे थे उचित दाम में, तो वो उचित दाम में भी आपकी बिक जाएगी। आप वाहन लेना चाह रहे थे, नहीं ले पा रहे थे, तो 20 जो है कि अगस्त के बाद आपको वाहन लेने के योग बनेंगे, आप जो है कि वाहन भी ले सकते हैं मित्रों। और दूसरी बात कि जो लोग टीचर हैं, शिक्षक हैं, कमेंट बॉक्स में एक सज्जन ने प्रश्न किया था कि गुरुजी आपने शिक्षकों के विषय में कुछ नहीं बताया, तो, तो आप सुन लीजिए। जो लोग टीचर हैं, शिक्षक हैं और जो लोग वकील हैं और जज हैं, इन तीन लोगों के लिए यह गोचर बहुत ज़्यादा शानदार साबित होने वाला है। इन तीन प्रकार के लोगों को खुशखबरियां ज़्यादा से ज़्यादा मिलने के योग बन रहे हैं मित्रों। तो ये जो देवगुरु बृहस्पति का गोचर का जो ये जो नक्षत्र का जो गोचर परिवर्तन है, ये आप सभी मकर राशि वालों के लिए सोने पर सुहागा साबित होने वाला है मित्रों। बस अगर मैं आपको यही कहूँगा कि इसका अगर इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट फल आपको मिल रहा है इतने टाइम में, तो आप एक बार प्रयास करके अपने कुंडली में गुरु की स्थिति को जरूर चेक करा लीजिएगा। दूसरी बात, शनि की sadhe sati का भी आप जो जो दुष्प्रभाव झेल रहे थे ना, वो मंगल, चूंकि मंगल ही एकमात्र ऐसे ग्रह हैं जो शनि के दुष्प्रभाव को काट सकते हैं। तो मृगशिरा नक्षत्र में देवगुरु बृहस्पति ने प्रवेश किया, जिसके स्वामी मंगल हैं, तो यहाँ पर क्या होगा कि आपके sadhe sati का दुष्प्रभाव भी आपका कमजोर पड़ेगा। अच्छा, जिन लोगों की राहु की महादशा में मंगल के अंदर दशा चल रही है, ऐसे लोगों को और भी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलने के चांसेज हैं। लेकिन ओवरऑल कुंडली में देवगुरु बृहस्पति की स्थिति अच्छी होनी चाहिए। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। जाते जाते एक बार फिर से कह दूँ कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्या का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। ठीक है मित्रों, तो मैं चलता हूँ। जय शिव शंकर, हर हर महादेव।